Hello everybody, welcome to my channel. तो यार आज हम लोग बात करेंगे Godzilla vs Kong का फर्स्ट रिएक्शन आ चुका है। मैंने ये मूवी नहीं देखी है और मैक्सिमम लोगों ने इस मूवी को देखा ही नहीं, क्योंकि ये मूवी अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है। और अगर हमारे इंडिया की बात करें तो ये चौबीस यानी कि परसों ये मूवी हमें देखने को मिलेगी। ये हिंदी में भी रिलीज़ होएगी। लेकिन जो क्रिटिक्स ने ये मूवी ऑलरेडी चेकआउट की तो उनका क्या रिएक्शन है वो मैं यहाँ पर बताऊंगा। तो आप समझ में आ गया ना कि फर्स्ट रिएक्शन रिव्यू किसको बोलते हैं। मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर को ये मालूम तक नहीं है। तो फिर से मैं बता दूं कि मैंने ये मूवी को नहीं देखा और जब ये मैं मूवी देखूंगा उसके बाद मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन शेयर करूंगा। फिलहाल उन लोगों को कैसा लगा, मतलब पीछे कोई नहीं है मेरे, मतलब वो क्रिटिक्स लोगों को क्या लगा जिन लोगों ने Godzilla vs Kong movie देखी है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो प्रीवियस मूवी थी Godzilla king of the monsters, उसको मिक्स रिस्पॉन्स मिला था, यानी कि ऑडियंस और क्रिटिक्स की तरफ से कुछ लोगों को मूवी अच्छी लगी थी, कुछ लोगों को मूवी अच्छी नहीं लगी थी। और इसी वजह से Godzilla vs Kong की मूवी रिलीज डेट को थोड़ा सा पीछे कर दिया, क्योंकि स्टूडियो को इस पर्टिकुलर मूवी से बहुत ज़्यादा होप है। और आप लोग कह सकते हो कि भाई मॉन्स्टर वर्स को आगे बढ़ाने के लिए इस पर्टिकुलर मूवी का चलना बहुत ज़रूरी था। तो इस वजह से ऑडियंस का जो बैकलैश मिला गॉडजिला किंग ऑफ मॉन्स्टर को, तो उन लोगों ने Godzilla vs Kong के कुछ रीशूट्स कराए, उनके वी एफ एक्स को और भी अच्छी तरह से किया और इस वजह से इस मूवी की रिलीज डेट पीछे होती गई। और फिर इसके बीच में कोविड भी आ गया तो और ये मूवी डिले हो गई। लेकिन और अगर क्रिटिक्स की माने, जिन लोगों ने इस मूवी को ऑलरेडी चेकआउट किया है, तो उनको Godzilla vs Kong बहुत अच्छी लगी है। लेकिन क्रिटिक्स का ये मानना है कि ये एच बी ओ मैक्स पे भी रिलीज़ होगी और थिएटर्स में भी रिलीज़ होगी। तो अगर आपको बेस्ट एक्सपीरियंस चाहिए पर्टिकुलर मूवी का तो आपको थिएटर में ही जाना पड़ेगा। और मूवी की सबसे हाईलाइट है वो है टाइटन्स के बीच की फाइट, और ये देखकर आप लोग के पैसे वसूल हो जाएंगे। लेकिन मूवी की फिर से नेगेटिविटी है, उनके जो ह्यूमन कैरेक्टर्स है उनको अच्छी तरह से डेवलप नहीं किया और ये इस पर्टिकुलर मूवी का एक नेगेटिव पॉइंट बताया जा रहा है। आप लोग ये मूवी सिर्फ इस वजह से देखोगे कि यहाँ पर आपको बड़े बड़े टाइटन्स आपस में भिड़ते हुए देखेंगे, स्पेशली गॉडजिला और Kong. तो उस हिसाब से अगर आप लोग जाओगे तो क्रिटिक्स की माने तो आपका पैसा हंड्रेड परसेंट वसूल होगा। और मॉन्स्टर वर्स की अब तक की सबसे अच्छी मूवी बताई जा रही है Godzilla vs Kong को। अब उनकी बात कितनी सच है मुझे नहीं पता, मैं तो मूवी देखूंगा उसके बाद ही आप लोगों को बता पाऊंगा। फिलहाल मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ और तो टिकट अभी से बुक कर दिया, अगर आप लोगों ने नहीं किया तो भाई जाओ बुक माई शो पे टिकट को बुक करो, ये मूवी ज़रूर देखना। और अगर आप लोग को मेरा रिव्यू चाहिए तो वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो। और आपको ये फर्स्ट रिएक्शन रिव्यू कैसा लगा वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye.